हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मैं आपको दिखाने वाली हूं मैं बच्चों के साथ बच्चों के बीच में रहकर कैसे केक बनाती हूं। आज मैंने बच्चों के साथ मिलकर बहुत ही प्यारा सा chocolate cake बनाया है। तो चलिए वीडियो को बढ़ाते हैं और देखते हैं। मैंने यहाँ truflite का truflite लिया है और मोडे का dark compound chocolate लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं अभी कट कर ले रही हूँ। ये 400 ग्राम का है, आप देख सकते हैं मैं सारा ही कट करने वाली हूँ। गर्मी का दिन है इसलिए मैं यहाँ पे truflite 400 ग्राम ही ले रही हूँ और 400 ग्राम चॉकलेट ले रही हूँ dark compound, क्योंकि अभी गर्मी के समय में काफ़ी तेज़ी से चॉकलेट मेल्ट हो जाता है। तो इसलिए अगर गनाश की कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी रहेगी। मैंने इसे बॉयल होने के लिए गैस पे बिठा दिया, लेकिन गैस की फ्लेम को लो रखना है और चलाते हुए इसे बॉयल कर लेना है। आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा उबाल आया। इस तरीके का उबाल आएगा तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। दोस्तों, इसको उबाल लाने तक आपको चलाते रहना है क्योंकि ये जल सकता है और धीमी आंच पे ही करना है इसे। मैंने सारा dark compound इसमें डाल दिया है और अच्छे तरीके से मेल्ट कर रही हूँ। साथ ही मैं जब भी केक बनाती हूँ मेरी बेटी कुछ ना कुछ उसमें करेगी ही करेगी। आप देख सकते हैं हमेशा कुछ ना कुछ करने का इसका शौक़ है और मैं भी इसको थोड़ा-थोड़ा अपने साथ रहते हुए करने देती हूँ। थोड़ा सा ये गनाश ठंडा हो चुका है, अब मैं इसे छान लूँगी। इस तरीके से chocolate ganache बनाने पे बिल्कुल बेकरी जैसा स्वाद भी आएगा और टेक्सचर कलर सब बेकरी जैसा आएगा। इसीलिए मैं हमेशा truflite का truflite ही यूज़ करती हूँ। ये छानना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कितना छोटा छोटा इसमें टुकड़ा रह गया है जो कि डेकोरेशन में बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा। मैंने 6 इंच के केक टिन में रिफाइंड ऑयल लगाया है, साथ ही मैंने पार्चमेंट पेपर भी लगा दिया है। यहाँ पे मैं 240 एम एल के कप से एक कप प्रीमिक्स ले रही हूँ, चॉकलेट प्रीमिक्स। साथ ही मैंने आधा कप से थोड़ा सा कम पानी लिया है और उसके बाद मैंने 1 टीस्पून के बराबर रिफाइंड ऑयल लिया है जो कि अनफ्लेवर्ड है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसे केक टिन में डालकर 160 डिग्री पे 40 मिनट के लिए बेक करूँगी। ओटीजी को मैंने 160 डिग्री पे पहले से प्रीहीट करके रखा है, तो अब मैं इसे बेक करने वाली हूँ और बेक करने के बाद इसे अच्छी तरीके से ठंडा होने दूँगी। एक कप प्रीमिक्स लिया है तो एक कप ही यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम लूँगी। ये मेरा अपना अंदाज़ है जिससे प्रॉपर मेरा हाफ के जी का केक बनता है। जब तक क्रीम व्हिप्ड हो रहा है और वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो आप वीडियो के लाइक और शेयर बटन को दबाइए और साथ ही साथ मेरे चैनल पे अगर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं।
क्रीम व्हिप्ड हो चुका है। अब मैं इसमें चॉकलेट गनाश मिक्स करूँगी। ये चॉकलेट गनाश मैंने इसे सेट होने के बाद मैंने फ्रिज में रखा था क्लीन रैप से रैप करके। दोस्तों, ये चॉकलेट गनाश मैं 24 घंटे पहले बनाती हूँ क्योंकि इसे सेट होने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन यहाँ पे कस्टमर को काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट लगता है, इसलिए मैं गनाश को बनाकर रखती हूँ। चॉकलेट गनाश सेट हो जाता है तो काफ़ी अच्छा डेकोरेशन होता है, या फिर आप किसी भी तरीके का chocolate cake बनाएं उसमें उस इस चॉकलेट गनाश के कारण टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। केक स्पंज को अच्छी तरीके से ठंडा होने दिया था, साथ ही मैंने इस पे पानी से सोक कर लिया है और उसके बाद मैं इसके ऊपर क्रीम लगा रही हूँ, गनाश मिक्स किया हुआ, और ऊपर से मैंने थोड़ा सा गनाश रखा है, साथ ही मैंने चोको चिप्स रख दिया है। नेक्स्ट लेयर रखने के बाद फिर से मैं वही प्रोसेस को दोहराऊंगी। दोस्तों, ये केक का ऑर्डर मुझे दो दिन पहले आया था, तो chocolate cake जब भी बनाना होता है तो मैं इसका गनाश पहले तैयार करती हूँ, इसीलिए मैंने सबसे पहले आपको दिखाया था। मैं रात के 11 बजे के करीब गनाश तैयार कर रही थी क्योंकि नेक्स्ट डे शाम को मुझे ये केक तैयार करना था, तो चॉकलेट जो गनाश है अच्छी तरीके से सेट होना चाहिए था, इसीलिए मैंने रात में ही गनाश को तैयार करके छोड़ दिया था। अगर मुझे अमूल फ्रेश क्रीम से गनाश बनाना होता तो मैं एक दो घंटे पहले बनाकर और थोड़ा ठंडा होने के बाद उसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख देती, लेकिन इस तरीके का गनाश आप भी बनाएंगे तो आपके केक की डिमांड बढ़ जाएगी। क्रम कोट करने के बाद 15 से 20 मिनट मैंने इसे फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दिया था और काफ़ी ज़्यादा दोस्तों गर्मी है और मैं अभी तक किचन में इसे बना रही थी। अब मैं इसे रूम में बनाऊंगी, लेकिन ये देखिए मेरा यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम जो चॉकलेट मिक्स करके रखा था वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है, इसीलिए मैंने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम जो मेल्टेड है उसे मिक्स करूँगी और उसके बाद इस क्रीम को अच्छी तरीके से स्पैचुला से मिक्स करूँगी और आप देखेंगे रिजल्ट काफ़ी अच्छा होगा। हमारा क्रीम बहुत ही स्मूथ हो जाएगा, बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा, ताकि हम इसे अच्छी तरीके से केक के ऊपर लगा सकें। और आप देख सकते हैं मैं कैसे बच्चों के बीच में उनको मैनेज करते हुए केक बना रही हूँ। अगर आप एक Housewife हैं और आप भी कुछ करना चाहती हैं तो घर में रहकर ये काम बहुत ही अच्छा है और बहुत ही सफाई से बहुत ही अच्छी तरीके से आप ये काम कर सकती हैं। तो आप अपनी फैमिली और घर बच्चों के लिए टाइम निकालने के बाद कुछ टाइम अपने लिए ज़रूर निकालें। आप यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा खुशी होने वाली है अपने लिए काम करके।
जब आप अपने लिए कुछ काम करते हैं और उससे अगर कहीं आपको अर्न होने लगता है, आप कुछ पैसे कमाने लगते हैं, वो खुशी एक अलग ही लेवल की होती है। तो इसलिए आप अपने शौक़ को, अपने अंदर छुपे टैलेंट को पहचानिए और कुछ ना कुछ ज़रूर कीजिए। मैंने इसकी फाइनल आइसिंग कर ली है, लेकिन अवंतिका ने मुझे ग्लास में पानी ला कर दिया है, क्योंकि वो हमेशा देखती है कि मैं लास्ट में जब फिनिशिंग देती हूँ तो स्पैचुला को डिप करती हूँ, तो इसलिए उसने मुझे ग्लास में पानी ला कर दिया है। और काफ़ी अच्छा लगता है जब बच्चे आपकी मदद करते हैं। यहाँ पे मैंने साइड में कॉम कर दिया है और आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग हो गई है। अब मैं इस पर डेकोरेशन करूँगी। तो मैंने उसी ग्लेज को थोड़ा सा गर्म किया है और गर्म करने के बाद पाइपिंग बैग में डाला है और इस तरीके से मैंने इसे इस केक के चारों तरफ डाल दिया है। मैंने उसमें कुछ भी मिक्स नहीं किया है, बस सिर्फ 10 सेकंड के लिए गर्म किया है गनाश को। और आप देख सकते हैं ड्रिपिंग काफ़ी अच्छी हुई है और ये बिल्कुल जस का तस रहेगा, अब इससे ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि ड्रिपिंग बहुत ही अच्छी होती है तो केक का लुक और भी बढ़ जाता है। वन एम नोज़ल से मैं इस तरीके से डिज़ाइन बना रही हूँ, आप देख सकते हैं। बस कुछ नहीं करना है, टर्न टेबल को घुमाते जाना है और अपने हाथों को भी घुमाते रहना है और आपका डिज़ाइन बन जाएगा। मैंने चॉकलेट पूरे केक पे ऊपर इसलिए नहीं डाला क्योंकि मुझे ये केक सुबह सात बजे देना है। ये केक मुझे स्कूल में टीचर के बर्थडे के लिए देना है। कभी-कभी क्या होता है कि अगर चॉकलेट गनाश के ऊपर हम क्रीम का डेकोरेशन करते हैं, फ्लावर बनाते हैं, तो वो साइड से गिर जाता है, स्लिप कर जाता है। इसीलिए मैंने उस एरिया को छोड़ दिया जहाँ की मुझे वन एम नोज़ल से डिज़ाइन बनाना था और बीच में और साइड में मैंने चॉकलेट इस तरीके से डाल दिया है। ये देखिए केक बनकर मेरा तैयार है। और इस तरीके की गार्निशिंग आप सीखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मैं इस गार्निशिंग को घर में ही बनाती हूँ और बहुत ही आसान है बनाना, आप इसको बना सकते हैं। ये रात में केक तैयार हो चुका है। अब मैं सुबह इसकी पैकिंग कर रही हूँ, आप देख सकते हैं ये भी तैयार है और बेटे के साथ मैं इसे स्कूल भेजने वाली हूँ।